तो हे गाइस, welcome है आज की इस वीडियो में। तो गाइस आप लोग देख रहे होंगे कि बहुत सारे बंदे क्या कर रहे हैं, किसी भी फ्री फायर के कैरेक्टर को लेकर कुछ इस तरह से वीडियो एडिट कर रहे हैं।
जिनका मुंह नहीं खुलता था मेरे सामने, वो अब हमें अकड़ दिखाते हैं। बेटा जिनसे तू हाथ मिलाता है ना।
और ये वीडियो बनाकर वो अपने यूट्यूब शॉर्ट्स पे भी अपलोड कर रहे हैं। इस वजह से उनकी वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है। तो क्या आपको पता है कि इस तरह की वीडियो कैसे एडिट की जाती है? यहाँ पर मैं बहुत इजी तरीका आपको बताऊंगा, आप यहाँ पर एक क्लिक में इस तरह की वीडियो एडिट कर पाएंगे। तो अगर आप भी चाहते हैं इस तरह की वीडियो बनाकर अपने यूट्यूब शॉर्ट्स पे अपलोड करना, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप इस तरह की वीडियो एडिट करना सीख जाएंगे। तो चलिए फिर मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं और वहाँ पर चलकर आपको बताते हैं कि इस तरह की वीडियो को कैसे बनाते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको कोई भी एडिटिंग नहीं सिखाऊंगा, यहाँ पर मैं बहुत ईजी तरीका बताऊंगा जिससे आप एक क्लिक में अपना स्टेटस बना पाएंगे। तो इसके लिए आपको ये ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगी और ये ऐप आपको कहाँ से लेना है ये आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो आपको सिंपल है, सर्च में यहाँ पर सर्च करना है एटीट्यूड। जब आप यहाँ पर एटीट्यूड सर्च करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर स्टेटस आ जाएंगे। अब यहाँ पर अब बात करते हैं कि हमें फ्री फायर का स्टेटस कैसे बनाना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक फोर्थ नंबर का आपको देखने को मिलेगा। सिंपल हम इस पर क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस तरीके का एक पॉपअप ओपन होगा। एंड अब क्या करना है, इसके बाद आपको मेक पे क्लिक करना है। मेक पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके यहाँ पर एक ऐड ओपन हो जाएगी। ऐड को आपको क्लोज़ करना है क्योंकि यहाँ पर आपका नेट ऑन होना बहुत ज़रूरी है। तो अब क्या करना है, आपको एक यहाँ पर कॉर्नर पे दिखेगा प्लस, तो ये वाला आप प्लस देख रहे हैं ना, इस पर प्लस पे क्लिक करना है। जैसे ही हम प्लस पे क्लिक करते हैं हम चले जाते हैं अपने फ़ोन की गैलरी में एंड वहाँ से आपको अपना फ़ोटो लेना है। अगर आप अपना फ़ोटो लगाना चाहते हो अपना फ़ोटो भी ले सकते हैं। एंड यहाँ से हम लेते हैं फ्री फायर के करेक्टर का। तो मैं यहाँ से एक फ़ोटो को डीजे आलोक को ले लेता हूँ। तो ये मैंने डाउनलोड कर रखा था, मैंने यहाँ से ऐड कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर देख रहा हूँ आप इस तरीके से आ गया। अब आपको दो फिंगर से इसको क्या करना है, एडजस्ट करना है, इसकी स्क्रीन पर एडजस्ट करना है। थोड़ा सा छोटा कर कर यहाँ पर हमें सेट करना है, ठीक है। यहाँ से अपने हिसाब से आप सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद आपका यहाँ पर रिप्लेस हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पर डीजे आलोक आने लगा। तो अब क्या करना है, अगर आप चाहते हैं कि इसका म्यूज़िक चेंज है ये, तो आप नीचे रिप्लेस म्यूज़िक पे क्लिक करके अपना म्यूज़िक चेंज कर सकते हैं। एंड अगर आप चाहते हैं कि फ़ोटो आप दूसरा चेंज करें तो रिप्लेस पे क्लिक करेंगे। रिप्लेस पे क्लिक करने के बाद आप सीधे फ़ोन की गैलरी में चले जाएंगे एंड वहाँ से आप दूसरा फ़ोटो ले सकते हैं। तो यहाँ से मैंने एक फ्री फायर का और करेक्टर डाउनलोड कर रखा है, तो यहाँ से हम इसको इस तरीके से एडजस्ट कर लेते हैं एंड यहाँ पर इसको सेट कर लेते हैं, ठीक है। इतना होने के बाद अब यहाँ पर हमें क्या करना है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपल है मेक पे क्लिक कर देना है। तो नीचे आपको मेक एक ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर कर देना है एंड आपका स्टेटस यहाँ से ऑटोमेटिक कंप्लीट हो जाएगा। उससे पहले आपको बता देता हूँ, अगर आप म्यूज़िक अपनी गैलरी से लेना चाहते हैं तो आप म्यूज़िक पे क्लिक करेंगे एंड आपके सामने लोकल दिखेगा, लोकल पे क्लिक करेंगे एंड आप चले जाएंगे अपने फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में जाने के बाद आपके सारा यहाँ पर आपके जो गैलरी में म्यूज़िक पड़े हैं वो सारे शो करेंगे।
एंड अब बात करते हैं तो आपको सिंपल है मेक पे क्लिक करना है। मेक पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहाँ पर आपका ऊपर प्रोसेसिंग चालू हो गया, आपका लोडिंग आपको दिख रही होगी। यहाँ पर कुछ परसेंट हंड्रेड परसेंट होगा एंड हमारा यहाँ पर स्टेटस तैयार हो जाएगा। तो देखा गाइस कितना इजी था। इस ऐप की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या आप सीधे प्ले स्टोर पे जाइए, वहां पर भी जाकर आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। और यार अगर आपने इस वाली वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो को भी देख लेना, और इससे पहले मैंने ये वाली वीडियो बनाई थी तो इस वीडियो को भी देख लेना। और यार चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ पास में बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि आपको पता है आपको इस चैनल पर फ्री फायर से रिलेटेड इसी तरह की वीडियो मिलती रहेंगी।